ये है मोतिहारी का Moti Jheel. जिस तरह उदय सागर झील के नाम पर उदयपुर का नाम हुआ, नैनी झील के नाम पर नैनीताल का नाम हुआ, कोडाई कनाल झील के नाम पर कोडाई कनाल शहर का नाम हुआ, ठीक उसी तरह मोती झील के नाम पर मोतिहारी का नाम पड़ा। मोतिहारी जो कि पूर्वी चंपारण का हेडक्वार्टर है। नमस्कार, आप देख रहे हैं HS Bihar, मैं हूं आदेश पुरी। आप जो ये देख रहे हैं झील मोतिहारी का, ये मोती झील है। और आपको बताते चले कि ऐसी मान्यता है, लोगों का कहना है कि इस झील में जो है एक समय में बहुत ज़्यादा सीप मिलते थे और सीपों में काफ़ी मात्रा में मोतियाँ मिलती थी और इसी कारण इस झील को मोतियों का झील कहा जाता था, जो कि बाद में मोती झील के नाम से इसका नामकरण हुआ। और इसी झील के दोनों किनारों पर बसा है मोतिहारी शहर। आपको बताते चले कि ये मोतिहारी शहर का एक बहुत ही अनुपम प्राकृतिक विरासत है और आज जो स्थिति है इसकी उतनी अच्छी नहीं है। हालांकि जो ये झील है इसमें सफाई कराई गई और लेकिन फिर भी जलकुंभी है और ये झील जो है अतिक्रमण का शिकार है। फिर से सीवरेज जो डंपिंग होता है उसका ये शिकार है। इसके साथ ही साथ आपको हम बताते चलें कि ऐसा माना जाता है कि सदियों पहले ये सिकराना या जिसे बूढ़ी गंडक नदी कहते हैं वो उसका ही भाग था, यही नदी से नदी प्रवाहित होती थी। लेकिन कालांतर में नदी ने अपना मार्ग परिवर्तन किया और इस झील का निर्माण हुआ। ये झील जो है एक गोखुर झील है, जिसे आप सैटेलाइट इमेज में देख सकते हैं कि गाय के खुर की तरह इसका जो है आकार है और ये चंपारण के 42 झीलों में से एक है। आपको बताते चले पूर्वी और पश्चिमी चंपारण मिला के 42 झील है इस इन दोनों जिलों में। और ये बहुत बड़ी एक विरासत है जिसमें मछली पालन होता है और बहुत सारे एक्टिविटी होते हैं और बहुत लोगों का इस पर रोज़गार चलता है। 2018 में अप्रैल 10 को आए थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी स्वच्छता के कैंपेनिंग से रिलेटेड, और पर मोतिहारी में ही उसका आयोजन किया गया था अखिल भारतीय लेवल पर, जिसमें तमाम बड़े-बड़े नेता और गांधीवादी गांधीवादी विचार के लोग उसमें शामिल हुए थे। उस दौरान ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस झील के कायाकल्प की बातें की थी और उन्होंने कहा था कि इसका सौंदर्यीकरण किया जाएगा और इसे एक टूरिस्ट हब के रूप में डेवलप किया जाएगा। हालांकि कितने जो यहाँ के विधायक बने, नेता बने, उन्होंने मोती झील के सौंदर्यीकरण, इसे पर्यटन के रूप में विस्तृत करने, विकास करने और फिर से इसको संजो कर रखने का वादा तो किया गया, लेकिन ये वादा पूरी तरह पूरा नहीं हो पाया। अभी आप देख सकते हैं जो भी किनारे हैं, जो घर बने हुए हैं, उसमें से ज़्यादातर घर जो हैं वो किनारे इसकी ज़मीन को दखल करके बनाया गया है। तो वही यह बहुत लंबा इलाका है, सौ हेक्टेयर में ये झील है और इस झील में जो है पूरे शहर का जो नाला का पानी है वो इसमें डंपिंग होता है और जिसके कारण जो यहाँ का नेचुरल हैबिटेट है, यानी कि जो यहाँ पाई जाने वाली मछलियाँ, मछलियों की वैरायटी जो थी उसमें से बहुत सारे ख़त्म हो गए। इसके अलावा आपको बताया चले जो ये नदी जो ये जो झील जो था ये सीपों के लिए फेमस था, सीप यहाँ पे नहीं मिलते हैं और ये बस नाम का ही मोती झील रह गया। हालांकि कालांतर में इसमें मोती मिला करते थे। और आपको बताते चले कि यहाँ का जो अतिक्रमण है ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। और आपको हम बताएं कि जो यहाँ पर समय समय पर जो अधिकारी हुए, जिलाधिकारी हुए, उन्होंने इस झील को कायाकल्प करने, सौंदर्यीकरण करने और अतिक्रमण से मुक्त करने का प्रयास किया। पिछले ही साल यहाँ के जो पहले के जिलाधिकारी थे उन्होंने एक सौ पैंसठ जगह इस झील में अतिक्रमण द्वारा उसको अपने कब्जे में लिए जाने की लिस्ट बनाई गई थी। हालांकि उसे खाली तो नहीं कराया गया, लेकिन बहुत सारे यहाँ पर पक्के मकान बन चुके हैं और लगातार जो है इस झील का दायरा सिमटते जा रहा है, यानी कि इसका रकबा जो है वो कम होते जा रहा है। जितने भी लोग आते हैं शहरों में बसने के लिए वो इस प्राइम लोकेशन के आसपास ही जगह चाहते हैं। पहली पसंद उनकी यही होती है कि हम झील के किनारे रहें, क्योंकि ऐसा वातावरण है, ऐसा यहाँ का सीन है जिसको आप देखेंगे तो आपका मन जो है वो खुश हो जाएगा और काफ़ी अच्छा लगता है। और यही वजह है कि इसका अतिक्रमण ज़्यादा होता है और इसकी स्थिति जो है बदहाल है। ये जो आप वीडियो देख रहे हैं अभी ये ये जो है ये झील के एक पार्ट का वीडियो है, इससे बड़ा पार्ट जो है वो उस उस तरफ है और शहर के बीचों बीच में है। एक पुल जो है दोनों शहरों को जोड़ती है और अभी बिहार सरकार ने ही इस पर एक सिग्नेचर ब्रिज को पास किया है जो कि बाईपास से मिलेगा और ट्रैफिक की सुविधा यहाँ पर ये होगी। आपको बताते चले इसके अलावा जो है ये हम लगातार आपको वीडियो में दिखाते हैं कि बिहार में जो भी ऐतिहासिक और प्राकृतिक विरासत है उसका उपयोग हम कैसे कर सकते हैं रोज़गार के क्षेत्र में, उसको बचाए रखने के क्षेत्र में और टूरिज़्म डेवलप करने के लिए। तो ये भी एक संभावना है। अगर यहाँ पर अगर नौकायन की व्यवस्था की जाए, रेस्टोरेंट की व्यवस्था की जाए और एक आपको बताएं कि रिजॉर्ट यहाँ पर डेवलप किया जा सकता है। हालांकि कितने प्रपोजल आते हैं, कितने लोगों द्वारा ऐसा ऐसी बातें की गई, पहल भी की गई, लेकिन वो लाल फीताशाही के कारण उसका उस पर कोई काम नहीं हो सका, वो आगे डेवलप नहीं कर पाया, जिसका शिकार हुआ मोती झील और लगातार अतिक्रमण का शिकार हो रहा है। यहाँ पर जितने भी सीवरेज डंपिंग है उसका सबसे प्राइम लोकेशन जो है यही है। सारे शहर के जो मुख्य नाले हैं वो आकर मोती झील में ही गिरते हैं। तो ये जो मोतिहारी की इतनी बड़ी विरासत है, जिसके जिस झील के नाम पर इस शहर का नाम मोतिहारी पड़ा, और मोतिहारी जो है बिहार का काफ़ी अहम ज़िला है, काफ़ी संभावनाओं से भरा हुआ ज़िला है, ऐतिहासिक विरासत है, प्राकृतिक विरासत है और इसमें इसका एक अहम योगदान है। तो इसे हमें संजो कर रखना है, बचा कर रखना है, इसका संवर्धन करना है, इसका संरक्षण करना है, इसको डेवलप करना है ताकि ये ताकि ताकि ये जो इसके तल पे जो किनारे पर जो शहर बसा हुआ है उसमें शहर के बहुत बड़े आबादी का इसके कारण भरण पोषण हो सके, टूरिज्म का सेंटर बन सके। तो ये थी हमारी स्पेशल रिपोर्ट मोतिहारी के मोती झील के स्थिति को लेकर। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल HS Bihar को Subscribe जरूर करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।